है और अंबाला में कोरोना की रफ्तार इन दिनों बहुत ज़्यादा तेजी के साथ बढ़ती हुई नजर आ रही है और नतीजा कल की कोविड की रिपोर्ट में आप लोग देख ही चुके हैं, जहां एक ही दिन में अंबाला में कोरोना ने सभी रिकॉर्ड तोड़े हैं। और कल की अगर हम बात करें तो अंबाला में कल छह कोरोना पॉजिटिव केस एक ही दिन में पहली बार सामने आए थे और इसके बाद जो रिपोर्ट यहां पर सामने निकल कर आई है कि कल जो छह लोग पॉजिटिव पाए गए हैं उसमें 100 के करीब ऐसे बच्चे हैं जिनकी 12 से 18 वर्ष की आयु होता है, यानी कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि 12 से 18 वर्ष के बहुत ज्यादा बच्चे जो हैं वो इस तीसरी वेव में संक्रमित आ रहे हैं। लगातार हम अपने चैनल के माध्यम से, Ambala Breaking News के माध्यम से आपको बताते आए हैं कि रोजाना कितने बच्चों में संक्रमण फैल रहा है और कल जो रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उसमें एक बहुत बड़ा आंकड़ा, बहुत बड़ा नंबर जो है वो बच्चों का सामने आया। सौ के करीब बच्चे जो हैं वो कल पॉजिटिव पाए गए हैं। और उसके साथ साथ बड़ी जानकारी आपको बता दें कि इसमें से साठ बच्चे एक ही स्कूल के हैं और उस स्कूल के बाहर की ही इस वक्त तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं। जी हां, बिल्कुल अंबाला के कोला इलाके में पढ़ने वाले जवाहर नवोदय विद्यालय से साठ के करीब बच्चे जो हैं वो कल पॉजिटिव पाए गए हैं। कल जो छह सौ सैंतालीस बच्चों की रिपोर्ट पॉजिटिव, जो छह सौ सैंतालीस लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उसमें से सौ बच्चे कुल संक्रमित आए हैं। उसमें से साठ बच्चे अंबाला के कोला इलाके में पढ़ने वाले इस जवाहर नवोदय विद्यालय से हैं। और इसके बाद अंबाला का स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट हो चुका है और अब अंबाला के स्वास्थ्य विभाग ने सभी ऐसे स्कूलों को बंद करने के आदेश जारी कर दिए हैं जहां पर हॉस्टल की सुविधा है, जहां पर बच्चों को हॉस्टल्स में रखा गया है। फिलहाल जवाहर नवोदय स्कूल आप देख सकते हैं कि जब से बच्चे यहां पॉजिटिव पाए गए हैं तब से स्कूल को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है और सन्नाटा एक तरह से यहां पर पसरा हुआ नजर आ रहा है। यहां बड़ी जानकारी आपको यह भी दे दें कि स्कूल के ना सिर्फ बच्चे बल्कि कई टीचर्स भी पॉजिटिव आए हैं। जो जानकारी हमें स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने दी है, जिन्होंने पुष्टि की है कि दस से ग्यारह जो पेरेंट्स हैं, माफी चाहेंगे टीचर्स हैं, वो भी यहां से पॉजिटिव पाए गए हैं। और अब अगर अभिभावकों की बात करें, पेरेंट्स की बात करें, तो सभी पेरेंट्स अपने बच्चों को लेकर स्कूल से चले गए हैं क्योंकि संक्रमण बहुत ज्यादा तेजी के साथ फैल रहा है। ऐसे में कोई भी अभिभावक किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहता और हमारी भी आपसे बार-बार यही गुजारिश है कि इस खबर को शेयर भी कीजिएगा। शेयर करने के साथ-साथ आप ज्यादा से ज्यादा अपने बच्चों का ध्यान जरूर रखिएगा क्योंकि बच्चे गली मोहल्लों में, स्कूलों में इसी तरह से खेलते हुए नजर आते थे और शायद यही कारण है कि सरकार ने सबसे पहले स्कूल कॉलेज बंद किए और अब हॉस्टल वाली जो जगहें थी उन स्कूलों को भी बंद करने के आदेश जारी कर दिए हैं और यहाँ से बच्चों को अभिभावक जो हैं वो अपने अपने घर ले गए हैं। तो ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं कि कल जो छह सौ सैंतालीस लोग पॉजिटिव पाए गए हैं उसमें से सौ बच्चों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। और यहाँ आप लोगों के लिए यह भी जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि अंबाला में अब तक चालीस से ज्यादा डॉक्टर्स भी जो हैं वो पॉजिटिव आ चुके हैं। तो ऐसे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर डॉक्टर, बच्चे, बुजुर्ग, हर उम्र और हर वर्ग के लोगों को इस बार कोरोना की थर्ड वेव जो है वो अपना निशाना बना रही है, तो एहतियात बरतना बहुत ज्यादा जरूरी है। हमारा मकसद आपको किसी तरह से डराना नहीं है, किसी तरह का पैनिक क्रिएट करना हमारा मकसद नहीं है, लेकिन ये बात आपको जहन में जरूर रखनी होगी कि कोरोना संक्रमण ना तो आपको ये देखेगा कि आप चुनावी राज्य में हैं, ना ही कोरोना संक्रमण ये देखेगा कि आप किस पार्टी से हैं या आपका ताल्लुक किस वर्ग, किस संबंध से है। तो ऐसे में एहतियात बरतना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और हमारी आपसे बार बार गुजारिश है कि घर से जब भी बाहर निकलें तो फेस मास्क ज़रूर लगाइएगा। इसके साथ साथ भीड़ भाड़ का हिस्सा मत बनिएगा और अपने बच्चों का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, क्योंकि कल की जो कोरोना संक्रमितों की रिपोर्ट सामने आई है उसमें छः में से लगभग सौ बच्चे भी शामिल हैं उस रिपोर्ट में, जिनकी उम्र 12 से 18 वर्ष की आयु की है। तो यानी कि ये वो उम्र है जब बच्चा अच्छी तरह से ग्रो करता है और ऐसे में अगर कोरोना संक्रमण बच्चे को चपेट में लेता है तो कहीं ना कहीं उसकी हालत जो है, उसके जो कोरोना की चपेट में आने से बच्चों के शरीर को काफ़ी नुकसान भी होता है। तो हमारी बार बार आपसे यही गुजारिश है, अपने बच्चों का विशेष ध्यान जरूर रखिएगा। फिलहाल डॉक्टर्स ने क्या कुछ जानकारी दी है वो आपको सुनवाते हैं।
जो कल टोटल हमारे पास अम्बाला डिस्ट्रिक्ट में छः सौ सैंतालीस नए पॉजिटिव आए थे, उनमें से लगभग 100 बच्चा जो है पॉजिटिव और जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं उनमें से पॉजिटिव आए हैं। हमारा जो एक अभियान है चल रहा है कि सभी स्कूलों में बच्चों के सैंपल लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं। इसमें इसी कड़ी में एक स्कूलों में, विभिन्न स्कूलों में जो 40 बच्चे पॉजिटिव आए हैं और इसमें से एक रेजिडेंशियल स्कूल भी था जिसके 60 बच्चे पॉजिटिव आए हैं।
सर, डॉक्टर्स अभी तक अम्बाला में कितने पॉजिटिव आ चुके हैं?
डॉक्टर्स में भी जैसे संक्रमण हो, हो, हो रहा है तो डॉक्टर भी 40 से ऊपर पॉजिटिव आ चुके हैं और इसमें डॉक्टर्स हमेशा जो हेल्थ स्टाफ है ज़्यादा एक्सपोजर पे रहता है, तो इसके कारण से और ओमिक्रॉन जो ओमिक या जो भी है कोविड का वैक्सीन वो है, ये संक्रमण ज़्यादा तो कर ही रहा है थोड़ा सा।
सर, रेसिडेंशियल जो स्कूल्स हैं उसको लेकर कुछ गाइडलाइंस जारी की हैं?
रेजिडेंशियल स्कूल को फ़िलहाल एक बार उनको एहतियातन बंद करने के स्कूलों को बच्चों को घर भेजने का निर्देश दिए गए हैं और बाकी बच्चों को जो जैसे भी है उनको उचित सुविधा अनुसार आइसोलेट किया जा रहा है।